Quick IAS, compose your dream.
Hello दोस्तों, Quickias में आपका स्वागत है। हमारे चैनल लगातार घटना चक्र के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, जो 70 BPSC और UPPCS के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये General Science के physics के क्वेश्चन है, पार्ट 4 है। इसमें जो है तीन टॉपिक को शामिल किया गया है, तरंगों से क्वेश्चन जो आपके होते हैं, साउंड से और आपका जो है विद्युत धारा से। तीन टॉपिक से जुड़े हुए क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं। वीडियो को अंत तक देखिएगा, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसलिए इनको बहुत अच्छे से देखने की जरूरत है। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है तो कमेंट करके पूछेगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। हम लोग शुरू करते हैं सीधे लेसन की ओर। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी यांत्रिक तरंगे हैं? याद रखना, या जो तरंगे होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं, एक यांत्रिक तरंगे होती हैं और एक अयांत्रिक तरंगे होती हैं। तो यांत्रिक तरंगों में जो है इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। तो ध्वनि तरंगे यांत्रिक तरंगे होती हैं और जो अयांत्रिक तरंगे होती है उन्हें हम विद्युत चुंबकीय तरंगे कहते हैं। वो कौन कौन सी तरंगे होती हैं विद्युत चुंबकीय तरंगे, या आप ये लिस्ट में आप इसको देख के याद कर लीजिएगा। इसमें आपका गामा किरणें, एक्स किरणें, पराबैंगनी किरणें, दृश्य के विकिरण, अवरक्त विकिरण, लघु रेडियो तरंगे और दीर्घ रेडियो तरंगे, ये कैसी तरंगे होती हैं? तो ये सब तरंगे अयांत्रिक या इन्हें हम विद्युत चुंबकीय तरंगे कहते हैं। और आपका जो ध्वनि तरंगे होती हैं वो यांत्रिक तरंगे होती हैं। तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से जुड़े हुए क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है आपका अनुदैर्ध्य तरंगों का उदाहरण कौन सा है? तो अनुदैर्ध्य तरंगे हम किसे कहते हैं? तो ये आपका यह हो जाएगा ध्वनि तरंगे। तो ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगों की तरह होती हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका बी हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, तो ये क्वेश्चन गलत ना होने पाए, इसलिए इनको बहुत अच्छे से याद करने की जरूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पराश्रव्य तरंगों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और उक्त कथन में से कौन सा इसमें सही है इसकी पहचान करनी है। याद रखना, पराश्रव्य तरंगे उन्हें कहते हैं जिनकी जो स्पीड होती है वो 20,000 से अधिक हर्ट्ज की होती है। तो ये पराश्रव्य तरंगों का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है? पहला है, ये कीटों को नष्ट करने में कर सकती हैं, बिल्कुल सही है। ये कपड़ों से धूल हटा करके उन्हें साफ कर सकती हैं, ये भी बिल्कुल सही है। इसका उपयोग बीमारियों के उपचार के लिए किया जाता है, ये भी बिल्कुल सही है। ये स्वचालित दरवाजों को नियंत्रित करती हैं, ये भी बिल्कुल सही है। जो ऑटोमेटिक दरवाजे होते हैं उनको भी ये जो है कंट्रोल करती हैं। तो चारों ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। तो आजकल पराश्रव्य तरंगों का उपयोग इन सब क्षेत्रों में करने लगे हैं, तो ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाने लगे हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपका, एक सितार में किस प्रकार की ध्वनि तरंगें उत्पन्न होती हैं? जो एक सितार होता है जो बजाया जाता है आपका म्यूजिक में, तो सितार में किस प्रकार की ध्वनि तरंगें उत्पन्न होती हैं ये पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा अप्रगामी और अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका, दीर्घ रेडियो तरंगे पृथ्वी की किस सतह से परावर्तित हो जाती हैं? तो ये आयन मंडल से परावर्तित हो जाती हैं। जैसे मान लीजिए ये आपकी पृथ्वी है और पृथ्वी के ऊपर जो है पांच अलग-अलग वायुमंडल की जो है संरचना है। जैसे सबसे पहले क्षोभ मंडल, फिर समताप मंडल, फिर मध्य मंडल, फिर आयन मंडल और फिर ऊपर है बहिर्मंडल है। तो आयन मंडल ये वाला क्षेत्र हो गया और आयन मंडल से जब पृथ्वी से कोई तरंगे जाती हैं, दीर्घ तरंगे, तो ये आयन मंडल से वापस आ जाती हैं। तो याद रखना है आयन मंडल में इसीलिए यहाँ पर सैटेलाइट लगाए जाते हैं, ठीक है, कि जिससे जो है संचार व्यवस्था को आसानी से और सशक्त बनाया जा सके, इसीलिए आयन मंडल में ही सैटेलाइट लगते हैं। तो ये भाई याद रखना, ठीक है। तो याद रखना अगर एग्जाम में पूछा जाए कि दीर्घ रेडियो तरंगें किस सतह से परावर्तित हो करके वापस चली आती हैं वायुमंडल मतलब पृथ्वी पर, तो आयन मंडल से आती हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका, परा उच्च आवृत्ति की तरंगें साधारणतया संचालित की जाती हैं किससे, मतलब कैसे संचालित होती हैं, तो आंतरिक्ष तरंगों के रूप में। ये आंतरिक्ष तरंगों के रूप में इनका उपयोग होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, कौन सी तरंगें शून्य में संचरण नहीं कर सकती है, मतलब निर्वात में संचरण नहीं कर सकती हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ध्वनि। क्यों? क्योंकि ध्वनि तरंगों के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, बिना माध्यम के ध्वनि तरंगें नहीं चल सकती हैं। तो ठोस में ध्वनि तरंगों की स्पीड सबसे ज़्यादा होती है और गैस में इनकी स्पीड सबसे कम होती है। तो याद रखना शून्य मतलब हो गया निर्वात में, ठीक है। तो याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ध्वनि तरंगों के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, जबकि प्रकाश तरंगों के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। दोनों में यही अंतर होता है। नेक्स्ट आपका, कॉस्मिक किरणें क्या होती हैं, ये क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा गया था। तो ये आवेशित कण होते हैं। तो जो कॉस्मिक किरणें होती हैं ये आवेशित कण होते हैं, तो इनका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉस्मिक किरणों के संबंध में निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो याद रखना पहला है वह विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं, बिल्कुल नहीं, ये विद्युत चुंबकीय तरंगें नहीं होती, ये अंतरिक्ष की तरंगें होती हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है। नेक्स्ट आपका, निम्न में से कौन सा एल्बिडो से संबंधित है? एल्बिडो से इसमें कौन सा संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, वापसी की शक्ति से। कैसे? याद रखना जब पृथ्वी हमारी, ये पृथ्वी है, जब सूर्य रोशनी हमारी पृथ्वी पर आती है तो लघु तरंगों में आती है, लेकिन जब जाती है तो दीर्घ तरंगों में जाती है। तो इस, इस प्रक्रिया को एल्बिडो कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा वापसी की शक्ति से जो वापस किरणें जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी का वायुमंडल निम्नलिखित में से मुख्यतः किसके द्वारा तप्त होता है, मतलब गर्म होता है? ध्यान रखना वो होता है आपका सी हो जाएगा, दीर्घ तरंगों द्वारा स्थलीय विकिरण के द्वारा, ठीक है। जो स्थलीय विकिरण होता है और दीर्घ तरंगों द्वारा होता है, कैसे होता है? ये हमारी पृथ्वी है, जब सूर्य की किरणें हमारी पृथ्वी पे आती हैं तो लघु तरंगों में आती हैं, लेकिन जब हमारी पृथ्वी से वापस जाती है अंतरिक्ष में तो वो दीर्घ तरंगों में जाती हैं और इन्हीं दीर्घ तरंगों के कारण ही हमारी पृथ्वी गर्म होती है ऊपर से नीचे की ओर, ठीक है। तो दीर्घ जो तरंगें होती हैं उसके द्वारा और स्थलीय विकिरण, जो स्थल से विकिरण हो जाता है, इसी द्वारा हमारी पृथ्वी गर्म होती है। तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका सी हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विद्युत चुंबकीय विकिरणों में से किसकी ऊर्जा अधिकतम होती है? इनमें ऐसा कौन सा है जिसकी ऊर्जा सबसे अधिकतम होती है? वो आपका है एक्स किरणों की, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए निम्न में से किसको प्रयोग में लाया जाता है? तो क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए इसमें हम लाते हैं एक्स किरणों का उपयोग करते हैं, तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका एक रडार जो शत्रु के वायुयान की उपस्थिति का पता लगाता है प्रयोग में लाया जाता है, किस तरंगों का उपयोग होता है? रडार में उपयोग होता है, जिससे हम किसी भी शत्रु के वायुयान के बारे में ये जानकारी ले सकते हैं। तो ये आपका रेडियो तरंगे होती हैं, तो रडार में रेडियो तरंगों का उपयोग होता है। ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार आ चुका है, ठीक है। नेक्स्ट आपका सुदूर संवेदन तकनीक, मतलब जो सेटेलाइट होता है, में निम्न में से किसका प्रयोग होता है? ठीक है, तो सेटेलाइट में हम इसमें किसका प्रयोग करते हैं? तो विद्युत चुंबकीय तरंगों का उपयोग करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक प्रकार की तरंगों का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? मतलब रात में उपयोग इसका उपयोग करते हैं किसी चीज़ का पता लगाने के लिए, तो ये होता है आपका अवरक्त तरंगे होती हैं। और यह भी याद रखना, जो टीवी रिमोट होता है उसमें भी अवरक्त तरंगे ही होती हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका सामान्य टीवी रिमोट, वो देखो एक क्वेश्चन आ गया, सामान्य टीवी रिमोट कंट्रोल में उपयोग की जाने वाली तरंगें कौन सी होती हैं? तो ये आपका ये अवरक्त किरणें होती हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के वायुमंडल में आयन मंडल, मैंने अभी आपको बताया था कि ये आयन मंडल क्या है, ये वायुमंडल की एक परत है। कहलाने वाली परत रेडियो संचार को सुसाध्य बनाती है क्योंकि, ठीक है, जो भी मैंने आपको बताया था, तो सुसाध्य क्यों बनाती है? पहला है ओजोन की उपस्थिति रेडियो तरंगों को पृथ्वी की ओर परावर्तित करती है, बिल्कुल गलत हो जाएगा। रेडियो तरंग जो याद रखना, जो रेडियो तरंगें होती हैं इनका ओजोन से कोई संबंध नहीं होता है, और ओजोन की जो परत होती है ये आयन मंडल में होती ही नहीं है, ये समताप मंडल में होती है। तो पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि यह सत्य पूछा जा रहा था, यह सत्य हो गया। दूसरा है रेडियो तरंगों की तरंगदैर्ध्य अति दीर्घ होती है, नहीं जो है छोटी होती है, तरंग दैर्ध्य छोटी होती है, बड़ी नहीं होती है। तो ये वही ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, ना एक और ना ही दो, इसमें कोई सही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आपका टेलीविजन दर्शक डिश एंटीना प्रयुक्त करते हुए बरसात में उपग्रह सिग्नल नहीं प्राप्त करते हैं क्योंकि, याद रखना जब हम याद रखना डिश टीवी को देखते हैं जो एंटीना लगाया जाता है आजकल टेलीविजन के लिए, तो जब बरसात होता है तो उस पर उपग्रह जो सेटेलाइट के सिग्नल होते हैं वो याद रखना एंटीना को नहीं मिलते हैं। तो एंटीना को क्यों नहीं मिलते हैं और कब नहीं मिलते हैं? जब बरसात होती है। तो इसके पीछे क्या कारण है? तो पहला है एंटीना छोटे होते हैं, पहला पॉइंट बिल्कुल सही है। वर्षा की बूंदें रेडियो तरंगों की ऊर्जा अवशोषित करती हैं, ये भी बिल्कुल सही है। और वर्षा की बूंदें रेडियो तरंगों की ऊर्जा की मूल दशा को विचलित कर देती है, मतलब उसकी दिशा को बदल देती हैं, ये भी बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। तो अक्सर देखा हो जब जब ज़्यादा बरसात होती है तो उस समय देखा होगा कि टीवी में दृश्य अच्छे नहीं आते हैं, बार बार हमें परेशानी होती है, ठीक है। तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका आंतों के रोगों के निदान में निम्न किरणों का प्रयोग किया जाता है। जो आंत का हम ऑपरेशन करते हैं या कोई रोग होता है तो उसका पता लगाने के लिए और उसके इलाज के लिए हम एक्स किरणों का उपयोग करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। तो इससे जुड़े हुए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आपका सिटी स्कैन करने में प्रयोग में लाई जाती है कौन सी तरंगे, तो एक्स किरणें यहाँ भी उपयोग होती है। तो एक्स किरणों का उपयोग सिटी स्कैन में भी किया जाता है। तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका आविष्कार विल्हेम रोंटजेन द्वारा किया गया था? तो उन्होंने किसका आविष्कार किया था? तो इन्होंने एक्स जो है रे मशीन का आविष्कार किया। जो एक्सरे मशीन होती है उसका आविष्कार इन्होंने ही किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। लिखा है माध्यमों जल, इस्पात और नाइट्रोजन में ध्वनि की चाल को अवरोही क्रम में रखिए। आपको पता होगा कि ध्वनि की जो चाल होती है वो ठोस में सबसे ज़्यादा होती है, फिर द्रव में सबसे ज़्यादा होती है और अंत में गैस में होती है। तो यहाँ पर जल क्या है, द्रव है, इस्पात क्या है, ठोस है और नाइट्रोजन क्या है, ये आपका गैस है। तो अगर अवरोही क्रम में इसको हम सजाते हैं तो ध्वनि की चाल सबसे जो है कम और सबसे ज़्यादा किसमें होगी, इस हिसाब, इस हिसाब से बताना, क्योंकि यहाँ पे आरोही पूछा गया है, ठीक है। तो याद रखना सबसे जो ध्वनि की चाल सबसे कम किसमें होगी, तो नाइट्रोजन में होगी, फिर द्रव में होगी और फिर जो है इस्पात में होगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका ध्वनि तरंगे, ध्वनि तरंगे के बारे में पूछा है। ध्वनि तरंगे निर्वात में चल सकती हैं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि इनके लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। या केवल ठोस में चल सकती हैं? बिल्कुल नहीं, तीनों माध्यम में चल सकती हैं। केवल गैस में चल सकती हैं? बिल्कुल नहीं। ठोस तथा गैस दोनों माध्यम में चल सकती हैं, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका म्यूजिक कंसर्ट के लिए हॉल की दीवारों को, याद रखना जब आप किसी कभी मूवी देखने जाते हैं तो वहाँ की जो दीवारें हो, दीवार होती हैं उनको जो है कंसर्ट, म्यूजिक कंसर्ट से उनको ऐसा बनाया जाता है कि जो ध्वनि होती है वो वापस टकरा करके ना आए, नहीं आती है, वो ध्वनि को अवशोषित कर लेती है। तो इसका आंसर डी हो जाएगा, ये ध्वनि को अवशोषित कर लेती है, इसलिए ध्वनि दीवार से टकरा के वापस नहीं आती है और पूरा कमरा गूंजता नहीं है, ठीक है। कभी आप कमरे के दरवाजा को बंद कर दे चारों तरफ से और आवाज़ ना निकले और अब आप दीवार में जो है कहीं छेद भी ना हो, अगर आप बोलते तो आप, वो आपकी आवाज़ गूंजती है आपके किस में, कमरे में। क्यों? क्योंकि वहाँ पर याद रखना अवशोषण करने की कोई क्षमता नहीं होती, आवाज़ बाहर नहीं निकलती है। तो इसीलिए जो मूवी के हॉल होते हैं उनमें जो है म्यूजिक कंसर्ट लगाए जाते हैं, जिससे वो क्या करते हैं, ध्वनि के और ध्वनि की को क्या कर लेते हैं, अवशोषित कर लेते हैं, इसीलिए जो है साउंड रिपीट नहीं होता है। तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका चंद्रमा की सतह, चंद्रमा की सतह पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते हैं क्योंकि आप चंद्रमा पे जाएंगे तो आप एक दूसरे की बातें नहीं सुन सकते, क्यों? क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है और जब वायुमंडल नहीं होगा तो गैस नहीं होगी और गैस अगर नहीं होगी तो हम माध्यम नहीं मिलेगा और माध्यम नहीं मिलेगा तो ध्वनि जो है हमारे जो मुंह से निकलेगी वो सामने वाले तक पहुंचेगी ही नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका पराश्रव्य ध्वनियाँ होती हैं जिनकी आवृत्ति कितनी होती है? तो बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है, उन्हें हम पराश्रव्य तरंगे कहते हैं। तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपका एक जैव पद्धति जिनमें पराश्रव्य ध्वनि का प्रयोग किया जाता है किस में करते हैं? तो याद रखना सोनोग्राफी, सोनोग्राफी में हम जो है पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपका गर्भ में भ्रूण के विकास को जानने के लिए निम्नलिखित किरणों या तरंगों में से किसका उपयोग किया जाता है? याद रखना जब किसी महिला के गर्भ में बच्चा कोई होता है, भ्रूण होता है, तो उसका पता लगाने के लिए किस उपकरण का, हम किस तरंगों का उपयोग करते हैं? तो याद रखना इसका हो जाएगा परा पराध्वनि तरंगों का उपयोग करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका चमगादड़ अंधेरी रात में उड़ सकते हैं और अपना शिकार भी कर सकते हैं, इसका कारण क्या होता है? याद रखना चमगादड़ों की आंखें नहीं होती हैं, वो पराश्रव्य तरंगों के माध्यम से ही जो है निर्देशित होते हैं और वो उड़ते हैं। तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। वो पराश्रव्य ध्वनि तरंगें निकालते हैं और उन्हीं के द्वारा वो निर्देशित होते हैं और उड़ते हैं, तो उनके अंदर आंखें नहीं होती हैं। तो ये भी एग्जाम में पूछा गया है, तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सही कथन की इसमें हमें पहचान करनी, इसमें कौन सा ऑप्शन सही है। ठीक है, पहला है जो आपका हृदय होता है वो अपश्रव्य आवृत्ति पर कंपन करता है, ये बिल्कुल सही है। ठीक है, तो हमारा हृदय अगर कभी पूछा जाए किस आवृत्ति पर कंपन कंपन करता है तो आप बताएंगे अपश्रव्य तरंगों पर करता है, बिल्कुल सही है। दूसरा है ध्वनि की गति गैस में और द्रव और ठोस की तुलना में अधिक होती है, बिल्कुल नहीं होगी। आपको पता भी, मैंने आपको बताया कि ध्वनि की जो गति होती है, स्पीड होती है, वो ठोस में सबसे ज़्यादा होती है, फिर द्रव में होती है और सबसे कम गैस में होती है। तो दूसरा ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। अब दो नंबर देखो यहाँ पे दिया है तो ये भी ऑप्शन कट गया, दो नंबर यहाँ भी दिया ये भी ऑप्शन कट गया, और दो नंबर यहाँ भी दिया ये भी ऑप्शन कट गया। तो अपने आप इसका हमें पता चल गया कि ऑप्शन इसका सी होगा, एक तीन और चार होगा। ऐसे भी हम आंसर निकाल सकते हैं। तीसरा है मैक संख्या ध्वनि की गति वर्णित करने का एक प्रयोग कर में लाते हैं, बिल्कुल सही है। पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक होती है, ये भी बिल्कुल सही है। तो ये सारे कथन सही हो जाएंगे, एक कथन को छोड़ करके दो नंबर को, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो अगर हमें सब पता है तब भी निकाल सकते हैं, और हमें अगर कोई एक दो चीज़ों के बारे में नहीं पता है तो इस तरह के आंसर करके भी हम इसको निकाल सकते हैं, कि काट करके भी। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पराध्वनिक जेट, इसे हम सु-, जो सुपरसोनिक विमान कहते हैं, तो सुपरसोनिक विमान की उड़ान के कारण क्या होता है? तो सुपरसोनिक जब उड़ान विमान उड़ते हैं तो उनके पीछे जो गैस निकलती है, धुआं निकलता है, वो नाइट्रस ऑक्साइड होता है। तो उससे क्या होता है? तो नाइट्रस ऑक्साइड निकलने से ओजोन लेयर में बाधा आती है, ओजोन लेयर नष्ट हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। तो जो सुपरसोनिक विमान होते हैं, जो उनके पीछे धुआं निकलता है, आप देखेंगे तो वो जो है नाइट्रस ऑक्साइड होता है, उसमें और हानिकारक गैसें होती हैं, तो जो वान ओजोन गैस, ओजोन परत को क्या करती हैं, वो नष्ट कर देती हैं। इसका आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका डेसिबल इकाई का प्रयोग किया जाता है किसके लिए? तो डेसिबल इकाई का प्रयोग हम किसके लिए करते हैं? ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए। इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, जब एक ध्वनि तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वह राशि को अपरिवर्तित करती है। याद रखना, इसमें ऐसा क्या है जिसका परिवर्तन नहीं होता है, तो इसका हो जाएगा आवृत्ति। आवृत्ति फ्रीक्वेंसी कभी नहीं बदलती है, तरंग दैर्ध्य बदल सकती है, चाल बदल सकती है, आयाम बदल सकता है, लेकिन कभी आवृत्ति नहीं बदलती है। कब? जब ध्वनि तरंगे एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती हैं तो। तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, ध्वनि की मूलभूत इकाई क्या कहलाती है? तो ध्वनि की जो मूलभूत इकाई होती है, सबसे छोटी इकाई होती है, उसको हम कहते हैं ध्वनिग्राम कहते हैं। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, जब टीवी का स्विच ऑन किया जाता है तो क्या होता है? पहला है आपका श्रव्य मतलब और दृश्य, श्रव्य मतलब सुनना और दृश्य मतलब देखना, दोनों एक साथ शुरू होते हैं, यही इसका आंसर होगा। कभी अब जब हम टीवी शुरू करते हैं तो दोनों एक साथ होगा, चित्र भी एक साथ होगा और साउंड भी एक साथ आता है। लेकिन कभी-कभी आप देखा होगा साउंड पहले आ जाता है और दृश्य बाद में आता है, कभी-कभी ऐसा भी होता है, लेकिन दोनों एक साथ शुरू होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, दूरदर्शन प्रसारण में चित्र संदेशों का जो है संचरण होता है कैसे? तो दूरदर्शन जो प्रसारण होता है उसमें जो चित्र आते हैं उनमें वो कैसे होते हैं? तो आयाम मेडुलन द्वारा होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक मकान में दो बल्ब लगे हैं, ये विद्युत धारा का क्वेश्चन है। एक मकान में दो बल्ब लगे हैं, उनमें से एक दूसरे से अधिक प्रकाश देता है, उनमें से कौन सा कथन सही होगा? मान लो एक घर है, एक घर में दो बल्ब लगे हैं, एक ज़्यादा प्रकाश दे रहा है, एक कम प्रकाश दे रहा है, तो उसके पीछे क्या कारण है? तो लिखा, तो इसका जो ऑप्शन है वो हो जाएगा आपका डी हो जाएगा, कम प्रकाश वाले बल्ब में रेजिस्टेंस अधिक होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका डायनेमो का कार्य क्या है, यह क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है। तो डायनेमो का मुख्य काम क्या होता है? तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना। याद रखना किसका काम होता है, तो ये याद रखना डायनेमो का, इसलिए जनरेटर में लगाया जाता है, ठीक है, टरबाइन में भी लगाया जाता है। नेक्स्ट आपका टरबाइन व डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है, अभी मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो वही आपका मैकेनिकल ऊर्जा को, इसी को हम यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। तो टरबाइन में और याद रखना डायनेमो में जो है, याद रखना यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का काम होता है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जनरेटर जो होता है उसमें भी यूज, यूज करते हैं, ठीक है, तो इसका आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, जब विद्युत ऊर्जा गति में परिवर्तन होता है तब क्या होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऊष्मा की कोई हानि नहीं होती है। याद रखना, जब विद्युत ऊर्जा जो है अपने गति में परिवर्तन करता है, उसका जब रूप बदलता है तो याद रखना ऊष्मा में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका, विद्युत मोटर में क्या होता है? विद्युत मोटर में, तो विद्युत मोटर क्या काम करता है? तो याद रखना विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है। यह डायनेमो का ठीक उल्टा है। डायनेमो क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, जबकि विद्युत मोटर जो होता है ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है, बिल्कुल डायनेमो का ठीक उल्टा है। तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, ऐसा उपकरण जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर दे वह क्या कहलाता है? तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन जो करता है उस उपकरण को हम क्या कहते हैं? बैटरी कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। तो बैटरी में रासायनिक ऊर्जा होती है जो विद्युत ऊर्जा में बदलती रहती है, तो यहाँ इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, इलेक्ट्रॉनिक बल्ब में फिलामेंट बना होता है किससे? जो उसमें बल्ब में आप चित्र में देख सकते हैं, बल्ब के बीच में जो तंतु उसमें लगे हुए हैं उसे हम फिलामेंट कहते हैं। तो फिलामेंट किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। और टंगस्टन जो है जल्दी जो है गर्म नहीं होता है, जल्दी वो जो है पिघलता नहीं है, इसीलिए उसका उपयोग करते हैं बल्ब में। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, जलते हुए विद्युत बल्ब के तंतु का ताप सामान्यतः कितना होता है? जो फिलामेंट अभी मैंने आपको बताया उसका तापमान कितना हो सकता है ये पूछा जा रहा है। तो उसका जो तापमान होता है वो होता है 2000 से लेकर के 2500 सेंटीग्रेड तक वो जो है सहन कर सकता है, पिघलेगा नहीं, इसीलिए टंगस्टन का यूज करते हैं किसमें? विद्युत बल्ब के तंतु में, अर्थात फिलामेंट में। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, तड़ित बिजली चमकना से वृक्ष में आग भी लग सकती है क्योंकि इसमें अत्यधिक मात्रा में क्या होती है, ठीक है। याद रखना जब बिजली गिरती है तो किसी पेड़ पर अगर गिरेगी तो उस पर आग लग जाती है, तो उसके पीछे कारण क्या होता है? विद्युत ऊर्जा। विद्युत ऊर्जा के कारण ही जो है उसमें आग लग जाती है पेड़ में भी, ठीक है। और याद रखना बिजली गिरने की घटना सबसे अधिक कहाँ होती है? तो बिहार और झारखंड में होती है। नेक्स्ट आपका, तड़ित चालक इमारतों को नष्ट होने से बचाते हैं क्योंकि वे आवेश को पृथ्वी तक भेज देते हैं, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। अब इसको मैं समझा देता हूँ कैसे। जैसे मान लीजिए ये कोई बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें होती हैं, आप इस चित्र में भी देख सकते हैं, बड़ी-बड़ी बिल्डिंगों के ऊपर आप देखिएगा तो उसके ऊपर एक जो है तांबे की छड़ लगाई जाती है, आप देख सकते हैं वहाँ लगी हुई है। जब बिजली गिरती है तो तांबे की छड़ के माध्यम से, और ये तांबे की छड़ को पृथ्वी पर ला करके नीचे लगा दिया जाता है। अब बिजली जब गिरेगी तो तांबे की छड़ पर गिरेगी तो सारी सारी जो बिजली होगी वो कहाँ पहुँच जाएगी? पृथ्वी के नीचे पहुँच जाएगी और बिल्डिंग हमारी सुरक्षित बची रहेगी, ठीक है। इसीलिए उसे याद रखना, या आवेश को कहाँ भेज देता है? पृथ्वी के अंदर भेज देता है और पूरी बिल्डिंग सुरक्षित हो जाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। तो इस, इसे हम क्या कहते हैं? तड़ित चालक कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपका तीन पिन बिजली के प्लग में सबसे लंबी पिन को जोड़ना चाहिए। ठीक है, सबसे लंबी पिन को जोड़ना चाहिए आधार सिरे से। आप इस चित्र में देख सकते हैं जो बिजली के तीन पिन होते हैं उसमें तो जो सबसे लंबी पिन होती है वो हमेशा आधार पे होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका विद्युत उपकरणों में अर्थ का उपयोग होता है। जो विद्युत उपकरण होते हैं उसमें अर्थ का उपयोग होता है क्या करने के लिए? तो याद रखना सुरक्षा के लिए होता है। सुरक्षा के लिए ही अर्थ का उपयोग होता है उपकरणों में विद्युत के। ठीक है, तो यहाँ इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका फ्यूज का सिद्धांत क्या है? जो फ्यूज हो, होते हैं उस फ्यूज का सिद्धांत क्या होता है? तो विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। तो विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव होता है फ्यूज का सिद्धांत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्यूज में प्रयुक्त होने वाले तार की विशेषता क्या होती है? जो फ्यूज होता है उसमें जो तार लगाते हैं उसकी क्या विशेषता होती है? तो इसका आंसर सी हो जाएगा, उच्च प्रतिरोधक शक्ति और निम्न गलनांक होता है। वो जल्दी गलेगी नहीं और उसके अंदर प्रतिरोधक क्षमता सबसे ज़्यादा होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हेलोजन लैंप का तंतु मतलब जो फिलामेंट होता है निम्न की मिश्र धातु का बना होता है। बल्ब में तो आपको पता है टंगस्टन का उपयोग होता है, लेकिन जो हेलोजन लैंप होता है उसमें किसका उपयोग होता है? तो टंगस्टन और सोडियम का उपयोग होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। इसमें टंगस्टन के साथ सोडियम भी उपयोग करते हैं। नेक्स्ट आपका घरेलू विद्युत सप्लाई के दौरान काले रंग का आवरण युक्त तार मतलब जो लगाया जाता है वो क्या होता है? तो याद रखना यह आपका होता है उदासीन तार होता है। ठीक है, न्यूट्रल तार होता है जो काले रंग का लगाया जाता है जब घर की सप्लाई होती है। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका सी एफ एल का फुल फॉर्म क्या होता है? सी एफ एल का फुल फॉर्म क्या होता है जो घर में यूज करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा, कंपैक्ट फ्लोरीसेंट लैंप कहते हैं इसको। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। तो सी एफ एल का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट आपका प्रकाश उत्सर्जक डायनोड के कार्य के सिद्धांत क्या होता है? तो जो प्रकाश उत्सर्जक डायनोड होता है उसके कार्य का सिद्धांत किस पर निर्भर करता है? विद्युत संदीप्त पे करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्लोरेसेंट ट्यूब प्रदीप्त बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? जो इसे कहते हैं ट्यूबलाइट। ट्यूबलाइट में कौन सी गैस भरी जाती है पूछा जा रहा है। तो इसमें मरकरी और नियॉन भरते हैं। ये अक्रिय गैसें होती है, ये क्रिया नहीं करती, इसलिए नियॉन का प्रयोग करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत विभव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है और सही उत्तर का चयन करना है। पहला है, यह एक अदिश राशि है, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है, या एक सदिश राशि गलत हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका ए। तो विद्युत विभव क्या होता है, एक अदिश राशि होती है, ठीक है, तो अदिश और सदिश राशियों से भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होता है किसके लिए? तो जो ट्रांसफार्मर होता है वो किसके लिए होता है? तो एसी वोल्टेज का उपचयन या अपचयन करने के लिए होता है, कम या ज़्यादा करने के लिए होता है एसी वोल्ट का। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोबाइल चार्जर होता है, आजकल मोबाइल का उपयोग ज़्यादा होता है तो ये भी पूछा जा सकता है, जो मोबाइल चार्जर होता है, एक याद रखना, एक उपचाई जो है ट्रांसफार्मर होता है, उपचाई ट्रांसफार्मर होता है कौन? मोबाइल चार्जर। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का कारण क्या होता है? पृथ्वी के अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र होता है उसके पीछे कारण क्या होता है? तो भूकोड के अंदर की चक्रण धाराएं होती है। पृथ्वी के अंदर संवहन धाराएं चलती है, आप इस मैप पे चित्र में देख सकते हैं, संवहन धाराएं चलती है, इससे चुंबकीय तरंगें उत्पन्न होती हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा। और ये भी याद रखना, पृथ्वी का जो क्रोड होता है वो अत्यधिक गर्म होता है, इसलिए वहाँ से चुंबकीय तरंगें निकलती रहती हैं, वहाँ धाराएं निकलती रहती हैं उसी चीज़ को, तो वहीं से चुंबकीय क्षेत्र बनता है। नेक्स्ट आपका, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? जो कृत्रिम उपग्रह सैटेलाइट होते हैं उसमें जो विद्युत होता है वो विद्युत कैसे चलती है, वो सैटेलाइट काम कैसे करता है? सौर ऊर्जा से। उसमें सौर ऊर्जा के पैनल लगे होते हैं, आप चित्र में देख सकते हैं सौर ऊर्जा के पैनल लगे हुए हैं, तो वो सौर ऊर्जा उससे सूर्य से लेते रहते हैं और उसी से वो चलते हैं। तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट आपका, फोटोवोल्टिक सेल संबंधित होते हैं। जो फोटोवोल्टिक सेल होते हैं वो संबंधित किससे होते हैं? याद रखना, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये होता है आपका सौर ऊर्जा से। तो फोटोवोल्टिक सेल लगे होते हैं किसमें? सौर ऊर्जा में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा परिवर्तित किया जाता है? तो सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने का काम कौन करता है? फोटोवोल्टाइक कोशिकाओं द्वारा होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी हो जाएगा, ठीक है। तो फोटोवोल्टिक सेल होते हैं जिनके द्वारा क्या होता है, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। आजकल इसको बढ़ावा भी दिया जा रहा है, ठीक है। इसके सूर्योदय योजना शुरू की गई है, बहुत सारा काम हो रहा है इस पे, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी। तो ये याद रखना, तीन चैप्टर बहुत जो महत्वपूर्ण है, तरंग, ध्वनि और विद्युत धारा, उससे जुड़े हुए मैंने क्वेश्चन कराया है इस पार्ट में। वीडियो को अंत तक देखिएगा, कहीं कोई डाउट होता है तो कमेंट करके पूछेगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। Okay, thank you.